दमो जन्पत के ग्राम पंचायत कनिया घाट पाटी अंतरगत आने वाले ग्राम नीमुआ घाट पट्टी के समस्त ग्राम वासी युवा इंकलाबी समाज सेवी द्रिकपाल सिंग लोधी के साथ कलेक्टर मोधई को ग्यापन देने कलेक्टर कार्यालाई पहुचे ग्रामीनों ने बताया कि लोक निर्मान विभाग द्वारा उनके ग्राम की मुख्य सड़क का निर्मान किया जाना था जो की कार्य भी स्विक्रत हो चुका था और कार्य शुरू भी हो चुका था परन्तु जिन किसानों की भूमी में से सड़क का निर्मान किया जाना था उन में से दो किस था कि प्रशासन उन किसान की समस्या का कोई समाधान करें जो सड़क निर्मानकारे में नियायलीन प्रक्रिया करके बाधार डाल रहें। इस दोड़ान समस्तर ग्रामवासियों की उपस्तिती रही। भारती नियूस के लिए दमों से चतरविज बिट्टो दुबे की रिपोर प्रशासन की अब लापरवाई अगर किसी की निजी जमीन फस रही है तो मेरा प्रशासन से यह अनुर्य दें ग्राम बासी बद से बत्तर इस्तिती जीवां जी रहे हैं आप जल्द से जल्द का निर्मानकार करें अपर कलेक्टर साब ने और अधिकारियों ने कहा कि मेरे संग्यान में हैं उनको जानकारी तो है पता नहीं क्यों रोके पड़े हैं जिन लोगों ने सहमत ही दिए उनकी मौफजरासी आई है उनके खाते में एक महिने दो महिने कई महिनों से आई है लेकिन वह अभी तक बित्रा नहीं की जा रही है तो आधिकारियों के संग्यान में है सड़क मार लेकिन पुराना बहुत कि आई जा रहा था कुछ चंद्र लोगों के पृति सड़क मार निर्माना कार को बादित किया गया जिसे सड़क निर्माना कार रुक गए लेकρι जो चलर जाब पी डिवहbnा की द्वारा चल रहा था जब शड़क मनजूर होतीं सेंक्शन होती है इस में ईपर वनाई जानी तो उसमें पहले देखा जाता है कि निजी जमीन है या सरकारी जमीन है तो उसके हिसाब से पैसा बित्रण की आ जिसकी निजी जमी ने उसके लिए पैसा की लापरवाई है कि बना और तुमने सब कुछ देखा और फिर भी रोड निर्मान कारी रुकवा दिया गया ऐसा क्यों या तो फिर बना नहीं और काम शुरू कर दिया इसमें सासन की लापरवाई है या तो सासन इसमें इंट्रेस्ट नहीं ले रही है इससे काम रुक गया है तो हम यहीं चाह रहे हैं कि हमारी सड़क निर्मान कारी को पूरा किया जाए इसमें क्या समस्या आ रही है क्या नहीं आ रही है कहा समस्या है सासन अपने हिसाब से कोई जाता नहीं है जो गाव के लोग है वो अपने हसाब से वही 1970 वाली जिन्दगी जीते हैं कहने को सिरफ आजादी है लेकिन आजाद नहीं हैं जब कोई मुखमार्ग से सडब का निर्मान हुआ है आने जाने में समस्राइ है तो क्या है आजादी सिरफ नाम है वही गुलामी की जिन्दगी अभी भी जी रहे हैं कीडा मकोड़ी तरह है जैसे नाली में कीडा मकोड़ा चलते हैं बैसे ही रेंगते रेंगते जाते हैं मेड़ो का सहारा लेना पड़ता है सडक से जुड़ने के लिए कोई बीमार होता है चारपाई से ले जाना पड़ता है एदी ले जाने म जो मास्ट एक्सिडिंग चनल झाल एव